जब आपको रोकने के सारी तरीके नाकाम हो जाएं तो लोग आपको पागल कहने लग जाते हैं क्या तुम्हें पता है असली पागलपन क्या होता है असली पागलपन वो होता है जो लोगों की गालियों को तालियों में बदल दे दोस्तो आज का ये वीडियो तुमारे अंदर पागलपन की आग लगाने वाला है अगर लोगों की गालियों को तालियों में बदलना है तो इस वीडियो से एक सेकंड के लिए भी नजरे मत अठाना वरना तुम बहुत कुछ खोदोगे आज मैं तुमसे वो काम करवाऊंगा जिस काम को करने से तुम्हारी रूख कापती है आज मैं तुम्हें वो सोचने पर मजबूर करूँगा जिसे सोच सोच कर ना जाने तुम अपना कितना समय बरबात कर देते हो और इतना जिद्धी बनाऊंगा कि कोई भी तुम्हें जुखा न सके लेकिन इस सब के लिए तुम्हें पागल बनना होगा एक लाइन में कहा जाए तो हाँ मैं आज तुम्हें पागल बनाऊंगा वो पागल नहीं जिसे तुम मरीज के तोर पर देखते हो मैं तुम्हारे अंदर उस पागलपन को जगाऊंगा जो तुम्हे इस दुनिया के फैंसले के खिलाब जाने का सहस देगा एक ऐसा पागलपन जिसमें ना नींद की चिंता होती है ना सुक का लोग होता है ना माया भटकाती है और ना किसी का साय साथ देता है एक सर्फिरे मुसाफिर की तरह तुम्हें जिंदा दिल बनना होगा, एक इतिहास रचना होगा, क्या तुमने कभी किसी पागल इंसान को सड़क पर चलते ही या अस्पताल में फिरते देखा है, उस पागल इंसान को जब तुम देखते हूँ, तब तुम्हारे दिमाग में क् पागल पन भर लेते हूँ, तब तुम्हारी कामियाभी के रास्ते धीरे धीरे खुलने लगते हैं, तुम्हें दुनिया की बातों से, गालियों से, या तानों से फर्क पढ़ना बंद हो जाता है, तुम्हारा कोई इस्तेमाल नहीं कर पाता, तुम्हें कोई धोखा नहीं दरते, ना तुम्हें रिया के लेटेश्ट रील से फर्क पढ़ता है, और ना तुम्हें रात पर जाकर अपने काम को करने के तकलिफ से कोई फर्क पढ़ता है, ना तुम्हें दिन से फर्क पढ़ता है, और ना ही देर रात से, अगर फर्क पढ़ता है, तो सिर्फ अपनी से लड़ने और घटिया जिदो को पूरा करने के लिए ही बोला गया है नहीं दोस्तों बिलकुल भी नहीं जिंदगी में एक बात हमेशा याद रखना इंटेलिजेंट लोग जिनकी कहानियों से इंस्पायर होते हैं असल में वो पागल लोगी हैं जो उस कहानी के हीरो होते है तभी तो दसवी क्लास में फैल हुए सचिन तेंदुकर की बायोग्राफी महराश्टर के इस्टोरिकल बुक का पहला चैप्टर है सायद तेंदुकर साहब में वो पागल पनी था जिसने उन्हें अपने देश के लिए 24 साल तक खेलने के लिए श्ट्रोंग बनाया स्री कला जिसे फुटबोल का बड़ा सोग था उसे एक दिन भहुत बड़ा फुटबोलर बना था लेकिन वो दिल की बिमारी और पैर की कमजोरी से परिशान था और जैसा कई सक्सेस्पुल लोगों के साथ हुआ था वैसे ही इसे भी डोक्टर ने साफ कह दिया था कि ये लड़का क दुनिया का सबसे हाइस्ट पेड एथलीट है मैं बात कर रहा हूँ फुटबोल के लेजेंड लियोनेल मैसी की जिसकी दीवान की दुनिया में इस कदर है कि फुटबोल के डाई आर्ट फैंस इन्हे भगवान मानते हैं अगर इन सभी में वो पागलपन वो जिद नहीं होत अगला एक साल सिर्फ और सिर्फ एक साल पागलपन को सोब दो खुद के किरदार को पागल बना लो एक ऐसा पागल सरफिरा जो अब नए आयतिहास रचने को तैयार है एक ऐसा पागल जवन जो अब सिर्फ अपनी काम्यावी के पीछे भागने को तैयार है एक ऐसा पागल जिसे अब कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि उसके रास्ते में कितने काटे हैं, कितने मुस्किले हैं, कितने विरोधी हैं और कितने अवरोधी हैं एक पागल आदमी वन मैन आर्मी से कम नहीं होता, क्योंकि वो खुद को कभी बेचारा नहीं मानता, उसे बस अपने मतलब से मतलब होता है, अगले एक साल तक पीछे मुड़कर मत देखो, अगले एक साल तक इस बात की परवा करना चोड़ दो, कि किसकी सागाई है, किसकी साल शोदर जाएं, सायद इस एक साल के पागल पन वाली महनत और सिद्धत तुम्हें इतना काम्याब कर दे, कि गालियां देने वाले भी तुमारे लिए तालियां बजाने को मजबूर हो जाएं, सायद इस एक साल के पागल पन से, तुम इतना कुछ अचीव कर जाओ, जो दूसरे लोग पूरी जिंदगी में नहीं कर पाते, किसी भी आंधी तूफान की परवा किये बगर, ये एक साल अपनी जिंदगी को बनाने में लगा दो, अगले एक साल बाद जब घोस में आओगी, तब तुमारी किस्मत और काइनाथ, दोनों चमकती नजर आएंगी, दोस् एक साल बाद गहा बाद पाते हुआ है।